अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आपसे बता दें, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा यदि बात करेंगे तो आपका माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि STET का STET का 2023 का प्रवेश पत्र निर्गत करने और परीक्षा के लिए आवश्यक सूचना दे दिया गया है। तो कल भी मैं बताया था और आप ये देख सकते हैं आपका एग्ज़ाम चार तारीख से होगा। अब देख ले किस तरीका से होगा, कितना पाली में होगा। आ, वैसे अभ्यर्थी जो यदि <laughs> आ, ये सोच रहे होंगे कि एग्ज़ाम का डेट बढ़ेगा, कोई नहीं, यह ऑफिशियल नोटिस दे दिया गया है तो आप देख लें। आ, लेकिन एक बात मेरा भी कहना है कि जब सिलेबस चेंज हुआ, यदि अभी चले जाएं तो साइंस वगैरह का या आर्ट्स पेपर का या कोई संस्कृत या हिंदी, इन सारे चीज़ों का दस दस पेज में सिलेबस है और वो सिलेबस चेंज करके और चार दिन पाँच दिन दस दिन में एग्ज़ाम ले लेना कितना सार्थक है, ये <clears throat> आयोग ही जानते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर करें ताकि सक्षम पदाधिकारी तक पहुंचे और इन बातों पर वो लोग विचार करें। देखिए आप क्या चाहते हैं, माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2023 का प्रवेश पत्र निर्गत करने तथा परीक्षा संबंधित आवश्यक सूचना। एदत द्वारा माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2023 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों से संबंधित जिला पदाधिकारी, संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी अधिकारियों एवं सभी संबंधों को सूचित किया जाता है कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी STET 2023 दिनांक चार नौ दो हज़ार तेईस से पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस तक, यानी कि आपका एग्जाम चार तारीख से चलेगा, इसी चार से यानी आने वाला चार से चार नौ दो हज़ार तेईस यानी चार सितंबर से पंद्रह सितंबर तक। अब आप भी सोचिए, बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो अपना जाकर वेरिफिकेशन bpsc शिक्षक भर्ती कराएंगे कि इसमें एग्जाम देंगे, ये भी आयोग को समझना चाहिए। एक तरफ वेरिफिकेशन चल रहा है, एक तरफ ये चलना है, तो कम से कम ये बात देखना चाहिए कि bpsc एक सम्मानित संस्था है, इनसे बड़ी संस्था है, तो उस तरीक़ा से काम हो रहा है, तो कम से कम उस डेट को भी हटाना, अलग करना चाहिए। लेकिन देखिए क्या है, ये जो सूचना है वो मैं सूचना दे रहा हूँ, चार नौ दो हज़ार तेईस से लेकर पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस तक निर्धारित किया गया है। परीक्षा केंद्रों पर दो पालियों में परीक्षा होगी, यानी सीबीटी होंगे, कंबाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका लिया जाएगा, आयोजित होगी, जिसका कार्यक्रम निम्नवत है। प्रथम पाली की बात करेंगे तो रिपोर्टिंग भी दिया गया है, गेट क्लोजिंग भी दिया है और टेस्ट टाइमिंग भी दिया है। प्रथम पाली का रिपोर्टिंग की बात करेंगे तो आठ तीस बजे आपको रिपोर्टिंग करना है। द्वितीय पाली रिपोर्टिंग की बात करेंगे तो एक तीस बजे आपको रिपोर्टिंग करना है। गेट क्लोज की बात करेंगे प्रथम पाली का तो नौ तीस में, यानी साढ़े आठ से लेकर और नौ तीस तक आप जा सकते हैं, यानी एक घंटा। वहीं द्वितीय पाली की बात करेंगे तो दो तीस तक, यानी कि एक डेढ़ बजे से लेकर ढाई बजे तक आप जा सकते हैं। गेट क्लोज हो जाएगा ढाई बजे और साढ़े नौ बजे। आ, टेस्ट टाइमिंग जो होगा पूर्वाह्न दस बजे से लेकर अपराह्न बारह बजे, बारह तीस बजे तक फर्स्ट पाली का होगा। सेकंड पाली का बात करेंगे तो अपराह्न तीन बजे से लेकर पूर्वाह्न पाँच बज के तीस बजे तक, यानी कि साढ़े पाँच तक चलेगा। अब देखिए थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये हो गया दो पाली में एग्जाम होगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होंगे और दो पाली में है कि सुबह साढ़े नौ तक आपको एंट्री दिया जाएगा सुबह वाला पाली में, और द्वितीय जो पाली है उसको ढाई बजे तक, सॉरी ढाई बजे तक एंट्री दिया जाएगा। उसके बाद तीन बजे से द्वितीय पाली स्टार्ट होगा, प्रथम पाली दस बजे से स्टार्ट होगा। अब यहाँ पे आइएगा, माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET तेईस का प्रवेश पत्र दिनांक तीस आठ दो हज़ार तेईस के अपराह्न से यानी कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के वेबसाइट पर उपलब्ध रहेंगे, आप डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि आज ही के दिन से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर कर सकते हैं। कैसे करेंगे ये बात भी समझिएगा। संबंधित अभ्यर्थी अपने यूजर आईडी एवं पासवर्ड का उपयोग करके समिति के उक्त वेबसाइट से दिनांक 30 आठ 2023 से अपना मूल प्रवेश पत्र डाउनलोड करना सुनिश्चित करेंगे। उक्त परीक्षा के लिए निर्गत मूल प्रवेश पत्र में परीक्षा केंद्र का नाम, परीक्षा की तिथि, परीक्षा का समय, परीक्षा केंद्र पर पहुंचने का समय, परीक्षा केंद्र का गेट बंद होने का समय आदि अंकित रहेगा, विवरण में दिया रहेगा। चौथा में देखिएगा, अभ्यर्थी को प्रवेश पत्र डाउनलोड करने में अथवा प्रवेश पत्र से संबंधित अन्य किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई हो तो अभ्यर्थी हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। आगे आइए, यदि अथवा इसके बावजूद भी किसी प्रकार का कोई दिक्कत हो तो आपका ये ईमेल आईडी भी दिया गया है, उस पर भी मैसेज आप छोड़ सकते हैं। चौथा पांचवा में आइएगा, अभ्यर्थी परीक्षा की तिथि के एक दिन पूर्व परीक्षा केंद्र का लोकेशन अवश्य ज्ञात कर लें ताकि परीक्षा तिथि के दिन परीक्षा केंद्र पर जाने में कोई कठिनाई नहीं हो। ये बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ये सारी चीज़ बताया जा रहा है। छः नंबर में आइएगा, दिव्यांगजन अभ्यर्थी को श्रुति लेखन की सुविधा यानी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा भारत सरकार के दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग के पत्रांक एफ एन नंबर सोलह एक सौ दस दो हज़ार तेईस डी डी दिनांक छब्बीस दो दो हज़ार तेरह एवं पत्रांक एफ नंबर उनतीस छः दो हज़ार उन्नीस डी डी दिनांक दस आठ इतना द्वारा ससूचित प्रावधान के आलोक में वैसे दिव्यांग परीक्षार्थी को स्वयं से लिखने में असमर्थ हैं, उनके अनुरोध के आधार पर श्रुति लेखन उपलब्ध कराया जा सकेगा। इसके अतिरिक्त यह भी प्रावधान है कि दिव्यांग अभ्यर्थीगण अपना श्रुति लेखन भी ला सकते हैं। एक सप्ताह पूर्व से संबंधित जिला पदाधिकारी को आवेदन देना होगा। अब आइए, अभ्यर्थी को इस परीक्षा के पूर्व यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट अभ्यास हेतु प्रवेश पत्र पर यू आर एल लिंक अंकित है। संबंधित अभ्यर्थी उस यू आर एल लिंक पर जाकर दिनांक तीस आठ दो हज़ार तेईस के अपराह्न से सी बी टी का अभ्यास कर सकते हैं। देखिए, यदि आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पहली बार दे रहे हैं या दिए भी हैं तो आप आयोग के वेबसाइट पर जाकर आप भी अभ्यास कर सकते हैं। आपके जो एडमिट कार्ड रहेंगे उस पर लिंक दिया जाएगा, आप चाहते हैं तो अभ्यास भी कर सकते हैं। आयोग ये सुविधा एक दी है, क्योंकि बहुत जल्द एग्जाम करा रही है, बहुत जल्द रिजल्ट भी आएंगे। यानी कि आप देखिएगा इस तरीक़ा से एग्जाम होगा कि ये भी हो सकता है कहीं अब आगे क्या विचार है वो बा, बा, बाद में जाना जाए, लेकिन ये जो अभी तक का है ये लग रहा है कि इसमें जो अभ्यर्थी सफल होंगे, कहीं में भी ये भी हो सकता है कि bpsc में शामिल कर लिया जो जाए वो सरकार और आयोग के, के अंदर की बात है। लेकिन जिस तरीक़ा से तेज़ी दिखाया जा रहा है मुझे लग रहा है कि कहीं ये भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई इसके पर्पस छिपे हुए हों। चूँकि जिस दिन फॉर्म डेट निकलता है उसी दिन से ऑनलाइन अप्लाई भी शुरू होता है। बहुत मिनिमम कम समय दिया जाता है, इसी तरह धीरे धीरे करके बढ़ाया जाता है इकतीस तक, लेकिन आज से एडमिट कार्ड भी डाउनलोड होता है। और इस प्रकार से देख सकते हैं अंतिम पारा में देखिए, जिन अभ्यर्थी ने विशेष विद्यालय अध्यापक विषय कोड 117 के लिए आवेदन किया है उन्हें विषय चयन हेतु समिति के द्वारा प्रकाशित विज्ञप्ति संख्या पी आर दो सौ छिहत्तर दो हज़ार तेईस के अनुसार दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक का अवसर प्रदान किया गया है। समिति की वेबसाइट पर विषय पर का चयन हेतु लॉगिन कर पूर्व में प्रकाशित विज्ञप्ति के आलोक में कर सकते हैं। ऐसे अभ्यर्थी का मूल प्रवेश पत्र दिनांक पाँच नौ दो हज़ार तेईस के बाद जारी किया जाएगा। इसके लिए संबंधित अभ्यर्थी समिति की वेबसाइट का नियमित रूप से आलोकन करते रहें। आ, ये देख सकते हैं, आप लोगों के लिए आवश्यक सूचना है। ये आप क्या सोचते हैं, आपका क्या विचार है, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। जो भी अभ्यर्थी स्टेट वाले हैं 2023 वाले, वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। यदि आप Exam Tour पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लोगों में शेयर करें। जय हिंद।